Hello friends, welcome to Mission KVS. एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपको दिलाएगा आगामी रीट परीक्षा में एक नंबर, उसके ऊपर चर्चा करेंगे। बहुत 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 ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। मानो कि इसको करने के बाद आपको एक नंबर प्राप्त होंगे, एक अंक प्राप्त होंगे। और रही बात कुछ आगामी वीडियो की, तो वीडियो का है ये सीन कि एक मेगा मैराथन की तैयारी कर रहा हूँ मैं काफ़ी दिनों से, और काफ़ी सारे चुनिंदा क्वेश्चन टाइप किए हैं, काफ़ी टाइप हो चुके हैं। उसको मैं रीट से तीन दिन पहले अपलोड करूँगा ताकि तीन दिन का आपके पास गैप हो। मीन्स यार तेईस चौबीस को अपलोड होगी, तो उस पर काम चल रहा है, उसको मैं कर रहा हूँ क्योंकि मैराथन मैंने आज तक कभी ज़िंदगी में ली नहीं है, बट आज पहली बार एक मैराथन लूँगा। तो मैराथन में मैं एक्सप्लेनेशन प्लस क्वेश्चन वगैरह सब डाल रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि सिर्फ मैं चार क्वेश्चन एक क्वेश्चन डालूंगा, चार ऑप्शन दे दूंगा, बात खत्म, सही आंसर बता दूंगा, बात खत्म। नहीं, मैं चारों ऑप्शन की एक्सप्लेनेशन डाल रहा हूँ। कोशिश ये रहेगी मेरी, मैं पहले 120 क्वेश्चन करवा चुका हूँ तीन टेस्ट के माध्यम से, और वो 120 क्वेश्चन भी बहुत हेल्पफुल है आपके लिए। अगर आप उसको भी देख कर जाते हो तो आपका, मैं कह सकता हूँ कि उसमें से आपके 12-15 क्वेश्चन मिलेंगे आपको पेपर में। तो इसको अगर मैं कह रहा हूँ तो कुछ सोच समझ के कह रहा हूँ। खैर कुछ टॉपिक रिमेनिंग रहते हैं, उनको मैं करवा रहा हूँ, और जो मैंने नहीं करवाया या जो अब पॉसिबल नहीं है होना, उसके लिए तो मैं बहुत बहुत माफ़ी चाहूँगा। बट क्या बोल सकते हैं अब इसमें मैं कुछ बहाना नहीं बोलूँगा, बट थे कुछ बहुत सारी चीज़ें। खैर कभी मौका मिलेगा तो डिस्कस करूँगा। बट जो टॉपिक रहते हैं वो भी ऐसा नहीं है कि मैं उसको छोड़ूंगा, मैं उसको टेस्ट सीरीज़ में डाल रहा हूँ, उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डाल रहा हूँ ताकि उस क्वेश्चन से जो, उस टॉपिक से जो क्वेश्चन बन सकता है वो डाला है। तो मतलब आपको एक मेगा मैराथन मिलेगी देखने को, इंग्लिश और ईवीएस दोनों की, जो आपको हेल्प करेगी। मैं आपको 120 क्वेश्चन जो करवा चुका हूँ ना, वो भी आपको हेल्प करेगी, और एक मेगा मैराथन आपके लिए है, तो इस चीज़ की टेंशन मत लेना आप लोग, ठीक है। अगर सिलेबस आपका थ्रू क्वेश्चन करवाने की कोशिश रहेगी मेगा मैराथन में जो रह गए, पूरे पाठ्यक्रम का समावेशन करने की कोशिश की है मैंने, फ्रॉम फैमिली यूनिट टू तुम्हारा लास्ट का सोलर सिस्टम यूनिट। एक सोलर सिस्टम टॉपिक है, उसको तो मैं करवाऊंगा ही, ठीक है, वो तो करवाए बिना काम नहीं चलेगा। खैर आज का जो टॉपिक है ये तो मैंने एक बात की है, आप इस बात को स्किप भी कर सकते हो अगर आपको वीडियो देखनी है तो। खैर मैं जो आज टॉपिक करवाने वाला हूँ वो टॉपिक है ट्रैफिक रूल्स एंड साइंस या सिंबल्स। जो आपके यातायात के नियम और आपके जो संकेत है ना, वो एक एक नंबर का क्वेश्चन रिजर्व है। ये मान लीजिए आपको यहाँ से आज एक नंबर मिलने वाले, तो एक नंबर भी आपको छोड़ने नहीं, यहाँ से आप एक नंबर रजिस्टर करके जाओगे। तो बिल्कुल ध्यान से देखना। चलो लेट्स स्टार्ट द टॉपिक. तो ये हमारे ट्रैफिक वाले मामा, हमारे दिल्ली शहर में इनको मामा कहते हैं, आपके शहर में जो कहते हैं वो आपको पता ही होगा। तो ये हमारे ओनली ऐसी पोस्ट है जो हमारे भारत में ईमानदारी से काम करती है, क्योंकि ये लोग चालान दबा के काटते हैं, तो इनकी ईमानदारी पे इस तरह हम शक नहीं कर सकते। तो आज इन्हीं के द्वारा हम कुछ रूल्स, रेगुलेशंस, कुछ सिंबल्स, कुछ चिन्ह प्रतीक सब पढ़ेंगे। मैं चिन्हों की फ़ोटो लेके आया हूँ, वो चिन्ह आपको मैं याद करवाऊंगा ताकि आपके दिमाग में वो छप जाए, क्योंकि एक चिन्ह की फ़ोटो ज़रूर आएगी पेपर में और उसके बारे में पूछेगा ये कौन सा चिन्ह है, तो आपको बताना है, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट. पहले हम ट्रैफिक के नियम पढ़ेंगे, यातायात के कुछ नियम पढ़ेंगे जो कॉमन है, हम सबको पता है, बट रिपीटेशन होगा उसका। उसके बाद मैं सारे सिंबल्स समझाऊंगा आपको, सिंबल्स के टाइप कौन से होते हैं, कौन सा सिंबल किस कैटेगरी का होता है, कैसा होता है, कैसा नहीं होता, सब कुछ। Okay let's start.
मेजर ट्रैफिक रूल्स, प्रमुख यातायात के नियम। यातायात के कुछ नियम है जो हमारे जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है। अब एक पिक्चर देखो, रेड लाइट से हमें क्या पता चलता है? यातायात के नियम पता चलते हैं। अगर आपको कोई बोले यातायात के क्या नियम होते हैं, सबसे पहले इंसान के मुंह से आता है कि हमें रेड लाइट नहीं तोड़नी या हमें रेड लाइट क्रॉस नहीं करनी। अदर कंट्री और इंडिया में बहुत बड़ा डिफरेंस है, वो ये है। रेड लाइट का असली अर्थ पूरी दुनिया के लिए, rest of the world, green का मतलब गो, येलो का मतलब go safe and stop safe, and red का मतलब होता है स्टॉप। लेकिन इंडिया में इसका मतलब क्या होता है? ग्रीन का मतलब गो, येलो का मतलब गो फास्ट और रेड का मतलब check if if no police then go, या check if no mama is there then go. India में आप देखते होगे ट्रैफिक सिग्नल पे जब येलो लाइट होती है, जब आपको गाड़ी अपनी स्टार्ट करनी होती है जाने के लिए कि हाँ भाई चलो आपको अब निकलना है, तो बंदे वो येलो लाइट में दौड़ा देते गाड़ी। और जो आपका रेड लाइट होने से पहले येलो लाइट जलती है कि आपको स्लो हो जाना है, अब स्लो डाउन के लिए, उस समय भी बंदे येलो लाइट में दौड़ा देते गाड़ी। तो ये इंडिया का हाल है। इसके अलावा रेड लाइट लोगों को तोड़ने में बड़ा मजा आता है इंडिया में, ये बात रियलिटी है। Check if there is no traffic police then go, ये इंडिया का रूल है। ये आपको ट्रैफिक लाइट के तीनों के मतलब बता दिए मैंने अभी, ये याद रखना, पूछ लेता है, ठीक है। और इसमें भी सबसे ज़्यादा मैंडेटरी जो साइन है वो ये दोनों है, ये फंक्शनल साइन जो, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। ये कुछ ट्रैफिक के नियम है जो मैंने पिक्चर के थ्रू समझाया है कि आप फ़ोन कॉल का यूज़ नहीं करोगे, ड्रिंक एंड ड्राइव नहीं करोगे, अगर आपको स्लीपिंग मूड आ रहा है तो आप ड्राइव नहीं करोगे, ठीक है। Always wear seat belt and always wear helmet. Helmet पहनना बहुत ज़रूरी है। माना आपके बहुत लंबे शाहरुख खान के जैसे वाले, बट इसका मतलब ये नहीं कि आप अपनी खोपड़ी तुड़वा लो। हेलमेट पहनना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आपको पता है हेलमेट क्यों पहनने को बोला जाता है। मैंने आपको जब नर्वस सिस्टम वाला चैप्टर पढ़ाया था, मैंने बताया था जो खोपड़ी की तुम्हारी जो कोशिकाएं होती हैं, जो मस्तिष्क की कोशिकाएं होती हैं, वो आपको अपने आप को रिक्रिएट या रीजनरेट नहीं करती, वो अपने आप को दोबारा से कंस्ट्रक्ट नहीं करती। एक बार जो बनी है वो बनी पड़ी है। इसलिए अगर आपकी खोपड़ी में चोट लगती है तो आपके मरने के चांस ज़्यादा हो जाते हैं। तो इसीलिए हेलमेट पहना करो, ठीक है, ताकि आप सुरक्षित रहो, ठीक है। अपने गाड़ी को मेंटेन रखो, हमेशा रेड लाइट को फॉलो करो। और चौड़े में जैसे होता है ना इंडिया में, हाथ देकर पूरे सड़क को रोक देते हैं फिर रोड क्रॉस करते हैं, ऐसा नहीं करना। रूल्स रेगुलेशन के साथ रोड क्रॉस करने चाहिए। और अगर आप मेडिकेशन में हो तो आप गाड़ी ना चलाओ, इस चीज़ की सलाह दी जाती है। अगर आपको लगता है कि आप मेडिकेशन में हो, आपको नींद वगैरह आती है, कुछ आती है, तो अपने डॉक्टर की सलाह लेकर आप गाड़ी वगैरह चला सकते हो। ये कुछ बेसिक रूल्स थे, इसके अलावा और भी रूल्स हैं जो मैं आगे बताऊंगा, ठीक है। Always own valid car insurance policy. Yes, हमारे पास इंश्योरेंस होना चाहिए कार का। पुलिस वाले भी इसको लेकर फाइन मार सकते हैं। अगर आपके पास कार का इंश्योरेंस नहीं है तो आपको फाइन भरना पड़ेगा। शुरुआत में 2000, बाद में इस पैसे की संख्या बढ़ जाती है। अब तो नया हमारा ट्रैफिक रूल का एक अमेंडमेंट आया है, वो मैं बताऊंगा अच्छे से। देखो, according to the motor vehicle vehicle act 1988, देखो अब 2019 में ये बदल गया है। 2019 वाले व्हीकल एक्ट ने इसकी जगह ले ली है, वरना दो हज़ार अट्ठा-, उन्नीस सौ अट्ठासी से लेकर 2019 तक हम मोटर व्हीकल एक्ट 1988 को यूज़ करते थे, लेकिन उसके बाद हमने अब मोटर व्हीकल एक्ट 2019 से इसको रिप्लेस कर दिया, याद रखना। तो इसके according all motor vehicle in India need to possesses valid third party insurance coverage at all time. Means इसका सिंपल सा अर्थ है आपके पास आपका वैलिड इंश्योरेंस होना चाहिए गाड़ी का, ठीक है। अगर आपके पास इंश्योरेंस नहीं है तो आपको चालान भरना पड़ेगा। किस आर्टिकल के तहत, किस एक्ट के तहत कहा गया है? 1988 मोटर व्हीकल एक्ट के तहत, ठीक है। The traffic authorities charge a fine of two thousand rupees for a first time offence of this nature. However, repeat offence can lead to penalties of up to four thousand. पहली बार में आपको 2000 का चालान भरना पड़ेगा और दूसरी बार में 4000 से ऊपर का इस ऑफेंस का चालान भरना पड़ेगा अगर आप वैलिड वो नहीं लेते, क्या कहते हैं, इंश्योरेंस नहीं रखते तो, ठीक है। नए ट्रैफिक नियम 2019, मोटर व्हीकल जो एक्ट है 2019 बिल, इसको मंजूरी मिल चुकी है। जब ये एक्ट आया तो काफ़ी हंगामा भी हुआ था, क्योंकि भाई इस एक्ट में चालान को काफ़ी बड़ा चढ़ा कर बताया गया है। देखने में थोड़ा अजीब है कि यार इतना बड़ा चढ़ा के कैसे बता दिया, बट ठीक भी है। कहते हैं ना किसी इंसान को अगर सुधारना है तो आपको कभी ना कभी उसको डराने का एक ज़रिया अपनाना पड़ेगा, क्योंकि डर इंसान का सबसे बड़ा शत्रु भी होता है और सबसे बड़ा शिक्षक भी होता है। इंसान डर के भी बहुत कुछ सीख जाता है। मैं बहुत ऑड साउंड कर साउंड कर रहा होगा, लेकिन ऐसा होता है, इंसान डर के भी बहुत कुछ सीख जाता है, ठीक है। तो नए मोटर व्हीकल एक्ट में अगर आप हेलमेट नहीं लगाते तो पहले दो सौ रुपये थे, अब आपको हज़ार रुपये भरने पड़ेंगे। सीट बेल्ट नहीं लगाते तो आप पहले तीन सौ रुपये भरते थे, अब हज़ार रुपये भरते हो, ठीक है। और बिना लाइसेंस के वाहन चलाने पर आपको अब पाँच हज़ार का जुर्माना होता है। ये सारे नियम हैं जो आपको मानने हैं, ये याद रखना, ये यातायात के नियम है। हेलमेट लगाना, ड्राइव ड्राइविंग के थ्रू मोबाइल, ड्राइविंग के दौरान मोबाइल नहीं चलाना, और दो पहिए पर ओवरलोड हो, ओवरलोड ना होना। जैसे आजकल होता है ना, बच्चा भी बिठा लेते हैं बीच में, अरे बाड़ा की तो है, लेकिन ओवरलोड में आ जाता है वो कहीं ना कहीं। बट होता है ना कि तीन चार बंदे बैठ जाते हैं, दोस्त यार जो छपरी होते हैं, उनको पता नहीं डुक और वो आ, आ, क्या कहते हैं उसको, एक और आर एक्स जो बाइक है उसका नाम मैं भूल गया, एक डूक है एक और कोई है, ठीक है, उसमें बैठ के वो घूमते रहते हैं, ठीक है। तो सीट बेल्ट सीट बेल्ट नहीं लगाने पर तीन सौ रुपये से अब हज़ार रुपये का जुर्माना कर दिया है। बिना लाइसेंस की गाड़ी चलाने पर आपको पाँच हज़ार रुपये भरने पड़ेंगे, पहले तीन सौ भरने होते थे। पहले एम्बुलेंस और इमरजेंसी को रास्ता ना देने पर आपको ज़ीरो रुपये फाइन होता था, जिससे क्या होता था, लोग अगर पीछे एम्बुलेंस की गाड़ी टू टू कर भी रही है ना तो भी आप साइड नहीं देते थे। एक जनरल एक चीज़ होती है कि आपको साइड देना चाहिए था, बट लोग नहीं देते थे, इस वजह से इस पर आप दस हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया। इसीलिए आपके पीछे अगर कोई इमरजेंसी वाहन जाता है तो आपको उसको साइड देना चाहिए, ठीक है। शराब पीकर गाड़ी चलाना जो सबको बहुत ज़्यादा कूल लगता है और जो सबसे ज़्यादा खतरनाक भी है। मैंने एक स्टडी पढ़ी थी, इंडिया में सबसे ज़्यादा जो एक्सीडेंट्स होते हैं वो ड्रिंक एंड ड्राइव के चक्कर में होते हैं, ठीक है। जो इंडिया में सबसे ज़्यादा एक्सीडेंट्स होते हैं वो ड्रिंक एंड ड्राइव के चक्कर में होते हैं, तो ये इसी के चक्कर में इसका चालान लगाया, ये एक नियम का उल्लंघन भी है ड्रिंक एंड ड्राइव, ठीक है। ओवर स्पीडिंग, जो लोग सांप बनाते हैं ना, नाक बनाते हैं, सांप बनाते हैं, उसके लिए सही किया कि दो हज़ार रुपये का चालान कर दिया। ये लोग बाल लहराते हुए स्पीड में जाते हैं, ओवर स्पीडिंग करते हैं, जिससे लोगों को दिक्कत हो सकती है जो पैदल चल रहे होते हैं, ठीक है। तो ये एक सितंबर 2019 से लागू हो गया था। तुम्हारा पूछ ले कि नए ट्रैफिक नियम कब लागू हुए, तो एक सितंबर 2019 से पूरे देश में लागू हो गए, ध्यान रखना, ठीक है। यही इंग्लिश में है कि किसके लिए कौन कौन से ऑफेंस के लिए कौन सा चालान पहले क्या था और अब क्या था, तो इसको लोग देख सकते हैं, ठीक है।
अब कुछ मिथ मैं आपको यातायात के नियम को लेकर कुछ कुछ मिथ समझा देता हूँ, कुछ जो भ्रम है वो आपको क्लियर कर देता हूँ। इससे आपके ट्रैफिक के नियम और आपके एक जागरूक नागरिक बनने की प्रक्रिया भी पूरी हो जाएगी। याद रखना, इस वीडियो को देखने के लिए, देखने के बाद अगर आप यातायात का कोई जो होता है ना व्हीकल को लाइसेंस लेने के लिए आपको एक टेस्ट देना पड़ता है, लाइसेंस टेस्ट भी आप क्लियर कर सकते हो इस वीडियो को देखकर, ठीक है। मेरा भी लाइसेंस नहीं बना क्योंकि मुझे खास ड्राइविंग आती नहीं है, बट इसको देख के शायद मेरा बन जाए, पर देने तो पड़ते ही है मामा को, क्योंकि देखो इंडिया में भले इतने सारे रूल रेगुलेशन बने हैं, बट हम जानते हैं कि इतना लंबा चालान कोई नहीं भरता, हर कोई सौ दो सौ दे के बात को निपटाता है। ये होता है, ये रियलिटी है, मैंने देखा अपनी आंखों से, ठीक है। पहला जो मिथ है लाइट एट नाइट, इसका मिथ क्या है कि no need to obey signals after 10 PM। ऐसा कहा जाता है कि आपको रेड लाइट 10 बजे के बाद नहीं माननी रात में, लेकिन ऐसा नहीं है। कुछ फंक्शनल लाइट्स जो होती है सिग्नल, उन्हें आपको ओबे करना पड़ेगा, उनको आपको मानना पड़ेगा, जैसे रेड लाइट और येलो लाइट, ठीक है, ध्यान रखना। Myth one way street, one way street को लेकर एक मिथ बनाया गया है कि it is allowed to reverse a car in a wrong direction on a one way street, लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक है। वन वे स्ट्रीट, वन वे जो रोड है उनमें रिवर्स करना प्रोहिबिटेड है। प्रोहिबिटेड का मतलब है निषेध है, आप उसमें रिवर्स नहीं कर सकते। लेकिन जो मेरा एरिया है वहाँ पे तो सारे बंदे रॉन्ग साइड से ही आते हैं, तो कथनी और करनी में फ़र्क समझ सकते हो आप, बट आपको रूल्स समझा रहा हूँ मैं, ठीक है। ओवरटेकिंग, ऐसा कहा जाता है overtaking from right is allowed at all time. अगर आपको ओवरटेक करना है किसी को तो आप राइट साइड से करोगे, लेकिन इसका एक ये एक मिथ है, इसकी रियलिटी क्या है, अगर आप किसी बंदे ने सामने राइट साइड का इंडिकेटर दे रखा है, यानी राइट की तरफ मुड़ने का, तो आपको उसको, आप उसको राइट से आ, क्या नाम है ओवरटेक नहीं करोगे, आप उसको लेफ्ट साइड से ओवरटेक करोगे। वैसे overtaking is not good thing, ठीक है। पार्किंग, मिथ क्या है पार्किंग को लेकर, parking is allowed anywhere this symbol is not seen. अगर ये सिंबल नहीं दिखाई देता आप वहां पे पार्क कर सकते हो, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर कहीं पे आपको पार्किंग का सिंबल देखो, नो पार्किंग का मतलब होता है not five minutes, not thirty second, sorry thirty second, not at all. अगर नो पार्किंग का मतलब होता है कि अगर किसी को वहां पे उतरना है तो उतर के तुरंत गाड़ी बंद करके जाना पड़ता है, ये नहीं कि आप वहां पे खड़े करके चाय सुट्टा मार रहे हो, नहीं। और आपको पता है कि अगर आप फुटपाथ के आसपास और नियर प्रेसिडेंट जो फुटपाथ हो गया, वॉकिंग एरिया हो गया, हॉस्पिटल हो गया, इन सब जगह पर और जहां पे हैवी ट्रैफिक लगता है वहां पे आप नो पार्किंग का बोर्ड ना होते हुए भी पार्क नहीं कर सकते, उसका भी चालान है, ध्यान रखना। सीट बेल्ट्स, सीट बेल्ट्स को लेकर एक मिथ है कि no need to wear seat belts for a short drive inside your neighbourhood. अपने पड़ोस में अगर थोड़ी देर के लिए हम गाड़ी चला रहे हैं तो उसमें कोई सीट बेल्ट लगाने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये रियलिटी है कि एक्सीडेंट कभी भी हो सकते हैं। आप घर से बाहर निकले आप तो मर सकते हैं और बाहर जाएं तो कुछ भरोसा नहीं, तो इसी वजह से सीट बेल्ट हमेशा ओबे करनी चाहिए, लगानी चाहिए, ठीक है।
एक मिथ है I have eaten food so I can drink and drive. मैंने अब खाना खा लिया तो मैं ड्रिंक कर सकता हूँ थोड़ा, क्योंकि कहते हैं कि खाना जो होता है ना, अल्कोहल की जो जो नशा होता है उसको थोड़ा कम करता है, इसीलिए लोग खाने के साथ, पीने के साथ चखना वगैरह रखते हैं, कुछ तेल, जो तेल वाला पदार्थ होता है उसको खाते हैं ताकि उनका जो नशा है वो थोड़ा हल्का हो जाए। लेकिन ये एक मिथ है, रियलिटी में जो फूड है ना वो मात्र दस से बीस, दस से बीस परसेंट अल्कोहल ही रिड्यूस करता है। इसके अगर आपने दो शॉट्स यानी दो क्या कहते हैं पैग ज़्यादा ले लिए तो आप नशेड़ी ही कहलाओगे और आपका चालान पक्का कटेगा, ध्यान रखना। Cellphones myth, use using a hand free device while driving makes you safe. बिल्कुल नहीं, ये बिल्कुल गधेपंथी वाली बात है। हैंड्स फ्री डिवाइस भी यूज़ करने के साथ एक चीज़ होती है कि आप जिससे बात कर रहे हो उसकी बात में आपका ध्यान रखा जाता है और आप वहाँ की तरफ उलझे हुए हो, तो इस वजह से इंटरप्शन आ सकती है बीच में और आपका एक्सीडेंट हो सकता है। ये रियलिटी है। इस वजह से किसी भी प्रकार की बातचीत आपको नहीं करनी। रूल्स कहते हैं कि आप नेविगेशन के लिए, मैप वगैरह देखने के लिए फ़ोन यूज़ कर सकते हो, इसके अलावा यू कांट यूज़ फोन और hand hands free at all. Okay, Bharat में मोटर वाहन अधिनियम 1988 की अनुसूची एक में समरूप सड़क संकेत को निर्धारित किया गया है। अब जो हमारे यातायात के नियम सारे खत्म हो गए, बेसिक नियम थे मैंने आपको बता दिया। आपको पता है ट्रैफिक रूल फॉलो करना है, रेड लाइट नहीं तोड़नी है, बीच में उछल कर जाना नहीं है रोड पे, सारे ओबे करने जितने भी रूल्स रेगुलेशन है, हेलमेट पहनना है, ड्रिंक एंड ड्राइव नहीं करनी है, पीन ड्रिंक एंड ड्राइव नहीं करनी है, एक ओवर स्पीडिंग नहीं करनी है, सांप नहीं बनाने गली में, ये चीज़ ध्यान रखना। हेलमेट हमेशा चमकाना अपने माथे पे, ध्यान रखना। अगर हेलमेट है तो आप हो, आप अपनी फैमिली के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए तो जो हमारा मोटर वाहन अधिनियम अधिनियम जो था 1988, उसकी अधिसूची यानी स्केड्यूल वन में आपको जो रोड सिंबल्स हैं उसका जिक्र दिया गया है। अब रोड सिंबल्स तीन टाइप के होते हैं, ध्यान रखना। There are three types of road signals या road signs. The signing system, there are three basic types of traffic signs, signs that give order, signs that warn, signs that give information. Each type has a different shape. याद रखना, जो सर्कल में होते हैं यातायात के चिन्ह या यातायात के साइन, वो हमेशा आपको ऑर्डर देते हैं, कुछ ऑर्डर फॉलो करने के लिए कहते हैं। जो ट्रायंगल में होते हैं वो हमेशा आपको वार्निंग यानी चेतना देते हैं, चेतना नहीं सचेत करते हैं। जो आपका रेक्टेंगुलर टाइप में होता है ये आपको इंफॉर्मेशन देता है, आपको कुछ जानकारी वगैरह, सूचना वगैरह देता है, ठीक है। यह चीज़ ध्यान रखना। पूछ सकता है गोल कलर के, गोल कलर से किस यातायात के सिंबल को या यातायात के चिन्ह को चिन्हित किया जाता है, तो जो आपको ऑर्डर दे उसको चिन्हित किया जाता है, ध्यान रखना। इसको और डिस्क्राइब करके पढ़ूंगा तो तीन कैटेगरी में बढ़ जाते हैं यातायात के जो साइन है, इस ये और आगे भी बढ़ते हैं, बट हम इसको पढ़ेंगे। याद रखना, अब जो मैं सिंबल बताने जा रहा हूं इसको एक्सप्लेनेशन की कोई जरूरत नहीं है, बस आपको उसके नाम पता होने चाहिए, क्योंकि आपको चित्र दिखा देगा पेपर में, आपको उसका नाम चार ऑप्शन में से एक सही करके बताना पड़ेगा, तो वो अगर आप बता पाओगे तभी आप एक नंबर ले पाओगे। तो इस वाले पोर्शन को आप बहुत ध्यान से देखना, आपका एक नंबर पक्का बच जाएगा आज, ठीक है।
कुछ मैंडेटरी साइन होते हैं जो सर्कल से दिखाए जाते हैं, इसको रेगुलेटरी सिंबल भी कहते हैं, यानी आदेशात्मक चिन्ह, ये आपको कुछ ऑर्डर देते हैं। फिर आपके कॉशनरी या फिर वार्निंग साइन जो होते हैं वो ट्रायंगल में दिखाए जाते हैं, यानी सचेतक चिन्ह जो आपको वार्न करते हैं कि भाई आगे मोड़ है, लेफ्ट टर्न अहेड, ठीक है, लेफ्ट हैंड कर्व, आगे दाएँ सॉरी बाएं हाथ पे मोड़ है तो थोड़ा ध्यान से हॉर्न देकर चलाओ। फिर इंफॉर्मेटरी या फिर गाइडेड बोर्ड, इंफॉर्मेटरी बोर्ड जो होते हैं जो आपको सूचना प्रदान करते हैं कि भाई आगे होटल है, पेट्रोल पंप है, ये सब है। आपको ये चिन्ह ऐसे ही देखने को मिलेंगे। अभी मैं एक आ, कल बाहर निकला था घर से काफ़ी दिनों बाद, ठीक है, तो कुछ काम से, तो उसमें हुआ क्या, मैंने देखा रोड पे जितने भी सिंबल देखे सब मैं कनेक्ट कर पा रहा था कि कनेक्ट कर पा रहा था कि कौन सा सिंबल क्या है। तो आप इसको देखने के बाद अगर आप बाहर निकलते हो तो आप देख सकते हो, आपको पता चल जाएगा। और यातायात के चिन्ह बहुत सारे कॉम्पिटिशन एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। अब मैं ये तीनों साइन लगातार बताऊंगा। अगर सर्कल वाला आ रहा है तो मैं आदेशात्मक चिन्ह यानी रेगुलेटरी साइन को बताऊंगा। अगर ट्रायंगल वाला आ रहा है तो मैं कॉशनरी या फिर वार्निंग साइन यानी सचेतात्मक चिन्ह को बताऊंगा। अगर रेक्टेंगुलर वाला आ रहा है तो मैं इंफॉर्मेटरी गाइडेड यानी सूचनात्मक चिन्ह के बारे में चर्चा करूंगा। तो ये शेप याद रख लेना प्लीज, इसी इसी से आप समझ पाओगे आगे, ठीक है। सबसे पहले ये मिक्स सिंबल है तीनों टाइप के, अब इसी को हम आगे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आदेशात्मक चिन्ह यानी रेगुलेटरी साइन। रेगुलेटरी साइन में सबसे पहले साइन आता है stop. Stop means you have to stop, आपको रुकना पड़ेगा, ठीक है। स्टॉप साइन, इसे हम कहते हैं स्टॉप साइन। यह है give way sign. Give way sign किस लिए यूज होता है? This rule says that you must give give way to all vehicle coming from the right side. जो भी गाड़ी आपके राइट साइड से आ रही है आपको उसको रास्ता देना है, इसी को कहते हैं give way. Okay, next is, इस सिंबल को कहते हैं no entry sign. No entry sign means no entry sign, no entry is used on sign to indicate that you are not allowed to go into a particular area और पर्टिकुलर रोड। कभी कभी किसी रोड पे लगा दिया जाता है, दैट मीन्स वाहन यहां से ले जाना मना है, यहां पे जाना मना है, ठीक है। इस साइन को हम वन वे साइन कहते हैं, दैट मीन्स ये रोड वन वे है, यहाँ पे आपको चौड़ दिखा के उल्टा नहीं चलना है। कुछ लोग उल्टे हो जाते हैं, थोड़ा सा घुमा के लाने में उनको दिक्कत होती है इस वजह से, ठीक है। तो इसे वन वे साइन कहते हैं। Drivers encountering a one way sign must travel in the direction that the sign is pointing. One way sign जिस तरफ दिखा रहा है आपको उसी डायरेक्शन में ड्राइव करना है, ध्यान रखना, ठीक है। इस चिन्ह को हम कहते हैं left turn prohibited prohibit prohibit prohibited sorry prohibited. Prohibited का मतलब होता है निषेध, मना है, लेफ्ट टर्न लेना मना है। इस चिन्ह का मतलब होता है you can't take left turn, आप लेफ्ट टर्न नहीं ले सकते। डोंट टेक टर्न लेफ्ट यानी बाएं नहीं मुड़ना है आपको, इस चिन्ह का अर्थ है। इस चिन्ह को कहते हैं right turn prohibition, prohibit prohibi प्रोहिबिटेड, ठीक है, आज थोड़ा अजीब लग रहा है, प्रोहिबिटेड, ये प्रोहिबिटेड है, राइट टर्न प्रोहिबिटेड, इसका मतलब है आपको दाएं नहीं मुड़ना है, यानी आपको राइट नहीं मुड़ना है, ओके। इस चिन्ह का मतलब होता है स्पीड लिमिट। ये आपको अलग अलग जगह पे अलग अलग मिलती है, या जो आपके हैवी लोड वाले वाहन होते हैं ना, जैसे आपका टाटा एस वगैरह जो गाड़ी होती है, ट्रक वगैरह होते हैं, उन जिन पे नो एंट्री लग जाती है चार बजे के बाद, उनकी स्पीड लिमिट चालीस होती है, ठीक है। इस सिंबल का अर्थ है U turn prohibited, U turn prohibited या यू टर्न निषेध, आप यू टर्न नहीं ले सकते, ठीक है। इस इसका अर्थ है नो ओवरटेकिंग या ओवरटेकिंग प्रोहिबिटेड, यानी ओवरटेकिंग प्रतिबंधित है, आप ओवरटेक नहीं कर सकते। इस चिन्ह का अर्थ है कंपलसरी टर्न राइट, अनिवार्य दाएं मुड़े। इस चिन्ह का अर्थ है आपको अनिवार्य रूप से दाएं मुड़ना है। इस चिन्ह का अर्थ है कंपलसरी टर्न लेफ्ट, अनिवार्य बाएं मुड़े, ठीक है। दाएं बाएं आपको पता है, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट, ठीक है, बायां लेफ्ट दायां राइट, ओके। इस चिन्ह का अर्थ है कंपलसरी अहेड और टर्न राइट, अनिवार्य रूप से या तो सीधे चले या तो आप यहां से दाएं मुड़ सकते हैं। इस चिन्ह का अर्थ यह है। इस चिन्ह का अर्थ है कंपलसरी अहेड और टर्न लेफ्ट, या तो आप सीधे चले या तो आप बाएं मुड़ सकते हैं, ओके। इस चिन्ह का अर्थ है कंपलसरी साउंड हॉर्न, यानी आपको हॉर्न बजाना है। अब जो पहली बार में इस चिन्ह को देखेगा ना, वो इसमें नो हॉर्न वाला सिंबल भी टिक, नो हॉर्न वाला ऑप्शन भी टिक कर सकता है। ध्यान रखना, इस पे कोई क्रॉस नहीं लगा तो कंपलसरी साउंड हॉर्न, यानी आपको यहाँ पे हॉर्न बजाना है। ये एक्सीडेंट वाला एरिया है, हो सकता है यहाँ पे एक्सीडेंट हो जाए, तो आपको हॉर्न बजा के नोटिस करवाना है आगे वाले को कि हाँ यहाँ पे गाड़ी आ रही है। बहुत जगह बहुत ज़्यादा धुंध होती है, वहाँ पे ऐसे सिंबल देखने को मिलते हैं। यह है नो हॉर्न साइन या हॉर्न प्रोहिबिटेड। प्रोहिबिटेड का मतलब होता है कि निषेध, यहाँ पे हॉर्न आप नहीं बजा सकते, जिसमें लोगों की ज़्यादा चुल होती है बजाते रहो, आप नहीं बजा सकते, ठीक है। इस चिन्ह का अर्थ होता है लेफ्ट हैंड कर्व, यानी आपके बाएं हाथ पे एक मुड़ाव है, तो आप गाड़ी थोड़ा स्लो चलाएं, क्योंकि मोड़ पे गाड़ी कभी तेज नहीं चलानी चाहिए और हॉर्न जरूर देना चाहिए। इस चिन्ह का अर्थ है राइट हैंड कर्व, यानी सीधे हाथ पे आपके मोड़ है, ठीक है। इस चिन्ह का अर्थ है राइट हैंड पिन बेंड, दाएं की ओर हेयर हेयर पिन मोड़। वाह, ये तो तुकबंदी हो गई, दाएं की ओर, दाएं की ओर हेयर पिन मोड़, ठीक है। ये चुनाव में अगर किसी को स्लोगन चाहिए होगा यहाँ से ले सकता है। तो राइट हेयर पिन बेंड कहते हैं इसको, यानी बिल्कुल जो पिन बेंड नहीं होता, जो आपका पिन होती है वो कैसे बेंड होती है, कैसे मुड़ी होती है, ऐसे ये मुड़ी है, ये वाला सिंबल है। इसका मतलब होता है लेफ्ट हैंड पिन बेंड, यानी बाएं की ओर हेयर पिन बेंड, ठीक है। ये सिंबल है नैरो रोड अहेड, यानी आगे वाला जो रोड है वो बहुत संकरा है, यानी पतला होता रोड है वहां पे, ठीक है। इसका अर्थ है रोड वाइडेंस अहेड, यानी आगे रोड में चौड़ाई है, आगे रोड खुल जाएगा, चौड़ा है, ठीक है। लेफ्ट रिवर्स बेंड और राइट रिवर्स बेंड, यानी ये लेफ्ट रिवर्स बेंड कुछ रोड इस तरह का है और राइट रिवर्स बेंड, इसके नाम याद रख लेना, ठीक है।
ये चिन्ह को कहते हैं हम रोड डिसेंट, यानी ढलान है आगे रोड के, वहां पे ढलान है तो गाड़ी बड़े हिसाब से चलाओ, ठीक है। इसको हम कहते हैं रोड एसेंट, यानी आगे चढ़ाई है, गाड़ी ध्यान से चलाओ, गियर वेयर बदल लेना अपने जो भी है। नैरो ब्रिज, ये क्वेश्चन बड़े बड़े कंपटीशन एग्जाम वाले ये क्वेश्चन पूछते हैं। नैरो ब्रिज, संकरी पुलिया है, आगे पुल पतला है, गाड़ी ध्यान से चलाओ। इस चिन्ह को कहते हैं, इस चिन्ह को कहते हैं पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग, पैदल पथ पार, ये पैदल पार पथ, यहाँ पे आप पैदल पार कर सकते हो। अगर इस पे क्रॉस लग जाता है यानी आपको यहाँ से पैदल क्रॉस नहीं करना, ये क्रॉसिंग एक तरीके की लोगों की, कॉमनर्स की या सिविलियंस की। इसको हम कहते हैं लूज ग्रेवल। लूज ग्रेवल का अर्थ होता है this sign indicates that loose pebbles and stone could be lying on the road. यह संकेत इंगित करता है कि सड़क पर ढीले कंकड़ और पत्थर पड़े हो सकते हैं। जाहिर सी बात है जब ढीले कंकड़ पत्थर होते हैं तो एक्सीडेंट का भी खतरा हो सकता है, ग्रिप अगर लूज होगी, किसी का टायर वगैरह पुराना है तो उसके लिए, ठीक है। इसको कहते हैं फॉलिंग रॉक्स, यानी पहाड़ों से पत्थर गिर रहे। ये फॉलिंग रॉक साइन अक्सर पहाड़ों पर देखने को मिलता है क्योंकि वहां से पत्थर गिरने की संभावना ज्यादा होती है। ये सिंबल दर्शाता है स्लिपरी रोड, या आगे रोड, आगे सावधानी से गाड़ी चलाओ, आगे का रोड बहुत स्लिपरी, स्लिपरी है। तो अगर आप गाड़ी चलाते हो तो आपको रोड के साइड्स में बड़ा ध्यान रखना होता है। दिल्ली में आप बहुत सारे साइन देखोगे, अलग जगह भी बहुत सारे साइन देख सकते हो। जब भी आप गाड़ी वगैरह चलाते हो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, साइंस का, जो जितने भी साइन होते हैं इसका आपको ध्यान रखना है ताकि आप बचे रहो आगे। स्लिपरी रोड होगा फिसल जाओगे। अमेरिका वगैरह में बर्फ़ वगैरह पड़ती है ना तो ये सिंबल बड़ा यूज होता है क्योंकि बर्फ़ वगैरह फिसलने में बहुत मदद करती है, तो जो ग्रिप होती है, घर्षण होता है, उसके चक्कर में एक्सीडेंट हो जाता है। मैन एट वर्क, ये क्या दर्शाता है? मैन एट वर्क, आदमी काम पर है, गाड़ी ध्यान से चलाओ, वहां पे मतलब कि वहां पे कंस्ट्रक्शन कुछ हो रहा है, ठीक है। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ है cross road sign. Cross road sign का मतलब क्या होता है कि रोड प्लस के रूप में काट रहा है आपस में एक दूसरे को। इसका मतलब क्या होता है कि अगर आप यहां से एंट्री ले रहे हो तो इधर और इधर वाले, इधर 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 से आने वाले और इधर से आने वाले लोगों का ध्यान रखना है आपको, कहीं आप टकरा ना जाओ। जब भी आप इधर से एंट्री लोगे दो तरफ से आपको ध्यान रखना है। This sign advise that the vehicle should be showed and inter slowed and intersection should be crossed cautiously by looking both side. Cautiously का मतलब है बहुत सावधानी से आपको दोनों तरफ के रोड को देखना है। फॉर एग्जांपल अगर आप इस रोड से आ रहे हो तो आपको इसको और इसको जरूर देखना है, इस रोड से आ रहे हो आपको इसको इसको देखना है ताकि आपका एक्सीडेंट ना हो। ये साइन क्या बताता है? इस साइन का नाम है gap in median. Gap in median यानी बीच में थोड़ा गैप है, आप टर्न वगैरह ले सकते हो, ये उस चीज को दर्शाता है। चिन्ह के नाम याद रख लोगे बहुत जरूरी है, और इंग्लिश में याद रखोगे तो ज्यादा बेटर रहेगा। हिंदी में घूम जाओगे, इंग्लिश में घूम नहीं पाओगे। जो साइन है उसका अर्थ वही है, कोई मैच नहीं खाता कोई साइन, ठीक है। इस साइन का अर्थ है साइड रोड राइट, रो, रोड के राइट में साइड है, मतलब रोड के साइड में एक राइट पॉइंट है, ठीक है। इस, इसका, इसका अर्थ है साइड रोड लेफ्ट, ठीक है।
ये सिंबल क्या दर्शाता है? ये बड़ा इंपॉर्टेंट सिंबल है। ट्रैफिक को मेंटेन करने में, हैवी ट्रैफिक को मेंटेन करने में ये सिग्नल काफी काम आता है। जब बहुत ज़्यादा ट्रैफिक लग रहा हो तो इस तरह के रोड से ट्रैफिक कम किया जाता है। इसे हम कहते हैं, इसे हम कहते हैं स्टैगर्ड इंटरसेक्शन, स्टैगर्ड इंटरसेक्शन, ठीक है। यानी यहाँ पे इस तरह के मार्ग मौजूद है, इसका नाम ऐसे याद रख लेना, ठीक है। इसको हम कहते हैं टी पॉइंट या टी इंटरसेक्शन। यहाँ पे यानी टी आकार की एक सड़क है, यानी आपके सीधे जाने का आपके पास ऑप्शन नहीं है, आप या तो आप लाइफ सॉरी लेफ्ट टर्न लोगे या आप राइट टर्न लोगे, ओके। वाई इंटरसेक्शन के तीन टाइप होते हैं। एक होता है वाई इंटरसेक्शन, यानी एक वाई रूप से रोड काट रहा है, यानी या तो आप यहां जाओगे या यहां जाओगे। एक होता है Y Y intersection right sign, या तो आप सीधे जाओगे या वाई रूपी एक राइट साइन वाले रोड पे चले जाओगे। ये Y Y intersection left sign, या तो आप सीधे जाओगे या तो लेफ्ट की तरफ चले जाओगे, ठीक है। इस साइन, ये साइन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसका मतलब क्या होगा, रेलगाड़ी जा रही है, नहीं, इसका मतलब होता है unguarded level crossing. Unguarded level crossing का मतलब आपने टार्जन का, टार्जन वाला वो सीन देखा होगा, जब रेलवे क्रॉसिंग होती है वहां पे कुछ सेफ्टी लगी होती है, यानी एक होता है ना बैरियर टाइप का। अनगार्डेड लेवल क्रॉसिंग में कोई बैरियर वगैरह नहीं होता, कोई रेल वैन वगैरह वहां पे मौजूद नहीं होता जो आपको इंडिकेट करे कि यहाँ से रेल जाएगी। ये ओपन एरिया होता है, यानी पटरी भी जारी होती है और गाड़ी भी जारी होती है, यहाँ पे कोई वो नहीं लगता, क्या कहते हैं, बैरिकेड टाइप का नहीं लगता। लेकिन वहीं इसका अर्थ क्या है, गार्डेड लेवल क्रॉसिंग, इस तरीके का बैरिगेट कुछ कुछ रेलवे स्टेशन पे पाया जाता है, कुछ कुछ रेलवे क्रॉसिंग पे कुछ कुछ पर ऐसे सिंबल, यानी यहाँ पे गार्ड नहीं है, यानी इस तरीके को कोई सिंबल, इस तरीके का गार्ड नहीं लगाया गया सेव करने के लिए, ठीक है, नाम याद रख लेना। नेक्स्ट इज, इसको हम कहते हैं हम्प कह देते हैं वैसे, ठीक है। हम्प और रोड रफ, यानी उभार है, रोड ऊपर ऊपर खाबड़ है, ऊंचा नीचा है, वेव में है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे है, तो उसको हम हम्प कह सकते हैं, उभरा हुआ है, ठीक है। इसको हम कहते हैं डेंजरस डिप, यानी आगे गड्ढा है, गहराई है, संभाल के चलाना, कहीं घुस ना जाओ उसके अंदर, ठीक है। नेक्स्ट है राउंड अबाउट। राउंड अबाउट यानी गोल चक्कर, आप घूम के गोल चक्कर लेके आ सकते हो, दिल्ली में बड़े गोल चक्कर है, ठीक है। इसको कहते हैं मेजर रोड अहेड, आगे एक बहुत बड़ा मेजर रोड है, गाड़ी संभाल कर चलाइए, ठीक है, नाम याद रख लेना इसका बस। अब आते हैं आपके इन्फॉर्म इन्फॉर्मेटरी जो साइंस होते हैं। जितने भी ट्रायंगल वाले थे वो कॉशनरी साइंस थे। अब इंफॉर्मेटरी साइन यानी जो आपको इंफॉर्मेशन बताते हैं, सारे आप पहचान सकते हो। कुछ पार्किंग के हैं, ठीक है, कुछ कुछ पार्किंग के हैं कि पब्लिक टेलीफोन है, पेट्रोल है वगैरह वगैरह एंड ऑल। ये कुछ इंफॉर्मेटरी बोर्ड है, जिस याद रखना जो आपका इस शेप में आ जाए, रेक्टेंगुलर शेप में, वो इन्फॉर्मेटरी होते हैं ज़्यादातर, जो आपको कुछ इन्फॉर्मेशन बता रहे हो कि आगे क्या है, पीने खाने का है, रहने का है, या रेस्ट करने का है, थोड़ी देर बैठने का है, ये सब बताते हो, ठीक है, नाम याद कर लेना इनके। और ये भी कुछ इन्फॉर्मेटरी साइन है, ये आप अक्सर देखते होगे कितने किलोमीटर दूर दूर क्या क्या है क्या क्या नहीं है, ये भी कुछ इन्फॉर्मेटरी ही साइन है। तो आपको मैंने तीन तरीके के साइन बताए, रेगुलेटरी साइन, कॉशनरी साइन और इन्फॉर्मेटरी। रेगुलेटरी साइन जो आपको आदेश देते हैं, कॉशनरी साइन जो आपको सचेत करते हैं, और इन्फॉर्मेटरी साइन आपको जो स, आ, कुछ बताते हैं, नॉलेज देते हैं, कुछ संकेत वगैरह देते हैं, ठीक है, कुछ इन्फॉर्मेशन देते हैं, जानकारी देते हैं। तीन प्रकार के रोड साइन होते हैं। ट्रैफिक मैंने आपको ट्रैफिक नियम बता दिए, ट्रैफिक सिग्नल बता दिए, ट्रैफिक रूल्स बता दिए। अब आपका यहाँ से एक नंबर बिल्कुल नहीं कटेगा, फॉर श्योर, मुझे ऐसा लगता है नहीं कटेगा। तो बस नहीं कटेगा तो आगे बढ़ते हैं। आपको एक मेगा मैराथन मैं दूंगा, ये मेरा प्रॉमिस है। Mega marathon will be done होगी। मेगा मैराथन इंग्लिश हिंदी दोनों की होगी। कुछ छूट गया उसको भी मैंने लपेटने की कोशिश की मैराथन में। कोशिश ये है कि कुछ भी ना छूटे, बट होता है कि कुछ ना कुछ तो छूट ही जाता है। ये मेरे साथ एक कहावत हो गई पहली बार, पहली फर्स्ट अटैम्प्ट ही था मेरा रीट को पढ़ाने का, और फर्स्ट अटैम्प्ट में काफ़ी अप, अप्स एंड डाउन्स आए, लेकिन मैं काफ़ी कुछ सीख गया। तो आई होप अब जो नेक्स्ट एग्जाम कराऊंगा उसमें मेरे को इस चीज़ से बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। खैर जितना आपने सपोर्ट दिया उसका बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आपके सपोर्ट से ही हम काफ़ी आगे पहुँचे, हमारी रीच लोगों तक पहुँची। कुछ गलतियाँ हुई कि कुछ चीज़ें नहीं हो पाई, कुछ चीज़ें बहुत अच्छे से हुई, कुछ चीज़ों में गलतियाँ निकली, बट आपने अपना साथ बनाए रखा, इसी वजह से हम आगे हैं। आई होप आप आगे भी हमारा साथ बनाए रखेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं, और दो चार वीडियो के बाद अब सीधा मेगा मैराथन आएगी तेईस तारीख या चौबीस तारीख के आसपास, तो उसको ज़रूर देखना आप, ठीक है। लंबी होगी बट देख लेना, ओके। तो बाय, इंजॉय कीजिए आप, ठीक है। Best of luck for exam, पहले से बोल रहा हूँ। खैर सेंटर वगैरह देखिए, मैप वगैरह पर देखिए सेंटर, अपने सेंटर का नेविगेशन देखिए। जो लोग बिना फैमिली के साथ जा रहे हैं वो भी अपने सेंटर को देखिए, क्योंकि राजस्थान में थोड़ा सीन हो सकता है ढूंढने में। दिल्ली नहीं है कि आपको डीटीसी बस मिलेगी, तो वहाँ पे रोडवेज वगैरह है, खैर मिल जाएगी। जो लोकल्स है उनको आसानी है, लेकिन जो दिल्ली वगैरह जा रहे हैं उनको दिक्कत है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। चलो बाय।